सिधी सिधी बात नो बकवास एकी बात में मुद्दे की बात करते हैं तीन टन का प्लांट लेना हूँ एवरेज अंदाज दगर तीन टन का प्लांट खरेदना हूँ यानि पर डे तीन हजार किलो बरफ यानि पचास किलो का कैन और साट पिस निकालना हूँ पचास किलो का कैन आएगे ऐसे अगर सांट पीस निकालने हो तो कितना खर्चा आना चाहिए कैसे खर्चा निकालेगे और अपने को कैसे पता चलेगा सही खर्चा है के नहीं चलो आज अंदाज बता देता हो 50 किलो का केन लेते, रोज के 60 पीस निकालने, अगर एक केन, अब अभी चल रहा है, मैं नहीं कहता हूँ, Google पे सर्च कर लिजिए, वना दूसरी कमपनी उसे पूछ लेंकाना है, का 50 किलो का केन कितने मिलेगा, तो एक लाग हाट जार केन की किम्मत होती है, ये केन का पैसा है, इतने पतले केन का तो इतना बड़ा लोहे का टैंक बनेगा ये तीन टन का प्लांट, अगर बड़ा का टैंक बनेगा, जिसके अंदर लोहे की प्लेटे जाएगी, श्टी जाएगी, फाइपए जाएगी, थम्बे लगे, तो एम दा जी 2 लाख रुपे का खर्चा मान के तो यह पूरे प्लांट के अंदर आपका 230 किलो जितना यूज होता है यह प्रैक्टीकली चलाओ चलाओ नेट पर किलो जल रहा है यह पूच सकते हैं तो 60 जार प्लाइवूड यह प्लाइवूड यह अगर यह प्लाइवूड का अंदर तो चलो लास्ट में लास्ट इसका 20,000 रुपी गिनते हैं इससे ज्जादा भी निकिनना है 20,000 रुपी की प्लाइवूड अब एजिट विलसेट वह दिखर है वह एजिट जीटेटर गैलाता है और विलसेट एक साड में मेरी वीडियों के अंदर आपको दिखा देता हूं वह आपने देख लिया होगा तो वीडियों के लिए आधर देखे तो विल्सेट गाला तो इसका पैसा गिंते तो 20 जार जितना हो तो दुनों का मिला कि एवरेच इससे कम का मिलता है तो मुझे आके देजाईए का मैं खरीद लूगा फिर क्रेन का फिटिंग और क्रेन इसके उपर ठंबे लगेगे गडर चलेगी उसके उपर घडर होगा वो क्रेन एक बरफ दस-दस-जार गी मोटर जो कि अभी दस-दस-जार बाव भी नहीं है जाद ही बाव है तो अभी अपना दस-दस-जार गीं तब 20-000 रूपया हुआ अब cooling tower एक cooling tower मेरी वीडियो में के अंदर दीख रहा है वो side में blue color का दीख रहा है ये cooling tower के लाता है उसका 40,000 रुपया होता है अब आता है पैनल बोड जो आपको operating की पैनल बोड है वो भी मैंने वीडियो के अंदर दीख रही है आपको भी मान आदमी या कंपनी वाला प्लांट बनाएगा तो खर्चा होगा चलो मजदूरी 50,000 मान लिया तो सिर्फ में इस टैंक का भाई साब इस टैंक का ही में कहा रहा है टैंक केन और cooling tower फिटिंग का या छेला कठावना जरो जाता है तो मेरा सवालिये सिधा सिधा कंप्रेसर वाकी रह गया ऊपर के कॉइल बांटी रहे गई उसका वाल फिल्टर फिर कंप्रेसर के बॉड़ी बांटी रहे गई प्लम्बिंग का मट्रियल जो वर्टिर्यल उजो का पीवीश पाइप वाइरीं केबल एक्स्रेक्टरा सब अर्दिक बैका रेट ज्यादा है तो इसके अंदर से टेंक बनता है ना उसमें 6.5.6.6 चले गए तो कंप्रेसर और यह कोई अगर आपको यह कहता है आपको पांच लाक में प्लांट बना कर दे दूगा तो आप जैसे ब्योकूप मैंने नहीं देखें इसके अंदर से आप कौन सी चीज मार्केट में से लेने के बाद इसका बाव घटा सकते हो पहला मेरा सवाल दूसरा सिद होना तो मुझे दीजेगा मैं खरिद लोगा माल सारा आपका और कैसा पैसा कैस कोई भी चीज की उधारी नहीं चाहिए मुझे 800 में कैसा कैस ले जाई है कैन ले जाई है पचास किलो के बले उतार यहां पर चार जार पांच जार दीजा ले लुगा मार्केट के अभी जो व का अभी खरिद ले अगर इससे सस्ता तुझे कोई देता हो तो अभी से अभी ले ले बागी मिलेगा नहीं इससे सस्ता दो दन्यवाद